प्यार है दिल में आजमाया नहीं गया, रात में जलता रहा खाली दिया बुझाया नहीं गया। प्यार है दिल में आजमाया नहीं गया, रात में जलता रहा खाली दिया बुझाया नहीं गया। Probability सीखना है आसान दोस्तों, probability सीखना है बेहद आसान दोस्तों, मगर ढंग से सिखाया नहीं गया। Probability को हम ढंग से सीखते ही नहीं हैं, सिखाने वाले सिखाते ही नहीं हैं। कोशिश करूंगा probability आपके दिल तक पहुंच जाए। हमेशा से मेरी कोशिश रहती है probability को फील करा दूं। लेक्चर्स में मैं बारीकियां डालने की हमेशा कोशिश करता हूं। प्यार है दिल में आजमाया नहीं गया। अब ना स्पाइडरमैन होगा ना बैटमैन होगा, अब मैथ्समैन होगा। मैथ्समैन, जल्दी ही मैं सरप्राइज लेके आने वाला हूं आप लोगों के लिए। मैथ्समैन। मेरी बस इतनी सी कोशिश है, ज्यादा बड़ी तो मेरी कोशिश नहीं है, इतना बड़ा भी नहीं हूं मैं। मेरी बस इतनी सी कोशिश है कि मैथ्स आपके दिलों तक पहुंच जाए, मैथ्स से आपको मोहब्बत हो जाए। तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी हूं एकदम भन्नाट। आइए आज probability का नेक्स्ट लेक्चर शुरू करते हैं। आज probability का अगला लेक्चर शुरू करते हैं। उससे पहले कुछ कुछ अपने बारे में ये बातें लिखी हुई हैं, देखना चाहो देख सकते हो, आप लोगों को मालूम भी होगा। PDF Notes लेक्चर के चाहिए, टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है ज्वाइन कर सकते हैं, और भी फर्दर नोटिफिकेशन टेस्ट वगैरह की मिलती रहती हैं इसके ऊपर। सवाल आपके सामने है, आज के इस लेक्चर में हम क्या-क्या करने वाले हैं पहले तो तुमको बता दूं यार मैं। पहले तो कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्वेश्चंस सॉल्विंग होगी, क्वेश्चन सॉल्विंग होगी। लास्ट लेक्चर में चीटी ने सिखाई थी कंडीशनल probability. किसने सिखाई थी? चीटी ने सिखाई थी आपको कंडीशनल probability. अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है, जी हां, अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है जरूर देख लें। कंडीशनल probability और मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ probability हमने सीखी थी। Conditional probability and multiplication theorem of multiplication theorem of probability हमने लास्ट लेक्चर में सीखी थी। दोनों थ्योरम बेहद आसान हैं, बहुत ही सरल तरीके से चींटी ने हमको सिखाया था। प्रीवियस लेक्चर में नहीं देखा है तो देख लीजिए।
आज के इस लेक्चर में हम <clears throat> कंडीशनल या मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ probability पे कुछ सवाल सॉल्व करेंगे और उसके बाद मैं आपको बेहद खास टर्म सिखाने वाला हूं, इंडिपेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं। probability की एक शानदार टर्म है, जानना बेहद जरूरी है। इंडिपेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं, जी हां बता दूं आपको। इंडिपेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं। इंडिपेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं, जी हां, पहले क्वेश्चन सॉल्विंग, उसके बाद फिर इंडिपेंडेंट इवेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं ये बता दूंगा आज के लेक्चर में। अगर सीख लिया आपने तो मजा आ जाएगा। देखिए जरा, पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आपके सामने है, इस क्वेश्चन को सबसे पहले सॉल्व करेंगे। प्यार दिल में है बहुत, हमेशा रहेगा। रिस्पेक्ट दिल में है बहुत, हमेशा बरकरार रहेगी, बढ़ती जाएगी, कम नहीं होगी। खता मेरी इतनी सी है कि जिद्दी हूं मैं, खता मेरी इतनी सी है कि जिद्दी हूं मैं, काश मैं जिद्दी ना होता। सवाल आपके सामने है, a problem in mathematics, a problem in mathematics is given to two children. दो लोगों को एक प्रॉब्लम दी गई, बैटमैन को और मैथ्समैन को, बैटमैन को और मैथ्समैन को। मैथमेटिक्स की एक प्रॉब्लम दी गई, एक सवाल है मैथ्स का, दो लोगों को दिया गया, बैटमैन को मैथ्समैन को। लिखा है <clears throat> हु सॉल्व इट इंडिपेंडेंटली। एक प्रॉब्लम <coughs> सॉरी प्रॉब्लम दी गई मैथमेटिक्स की दो लोगों को, वो इंडिपेंडेंटली सॉल्व करेंगे, आपस में गुटूर गुटूर करके डिस्कशन नहीं करेंगे, इंडिपेंडेंटली सॉल्व करेंगे, ठीक है। If probability of A solving is one by two, अच्छा ए कौन है, बैटमैन है क्या? चलो भाई बैटमैन का नाम ए कर देते हैं। <clears throat> ए, दो लोग हैं <coughs> दो लोग हैं ए और बी, है ना, ए और B. Probability of A solving it is one by two, A problem को सॉल्व कर दे, है ना, probability की ए सॉल्व कर दे प्रॉब्लम को वन बाई टू है। Probability of B solving it is two by three, B solve कर दे टू बाई थ्री है। ए प्रॉब्लम सॉल्व कर दे इसकी probability वन बाई टू है, बी प्रॉब्लम सॉल्व कर दे इसकी probability टू बाई थ्री है। प्रॉब्लम दोनों को दे दी, सॉल्व करो, चलो भैया सॉल्व करो। सवाल क्या पूछा है, सवाल पूछा है <coughs> सॉरी, सवाल पूछा है find the probability that problem is solved.
बताएं कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए इसकी क्या probability है। अपने को probability बतानी है, probability बतानी है that problem problem is solved, problem solve हो जाए। अब यार प्रॉब्लम तब सॉल्व होगी जब या तो ए सॉल्व कर दे बी से ना हो पाए, या बी सॉल्व कर दे ए से ना हो पाए, या दोनों के दोनों सॉल्व कर दें। ये बात समझनी है। <laughs> मतलब ए सॉल्व कर दे बी से ना हो पाए, बी सॉल्व कर दे ए से ना हो पाए, या दोनों के दोनों सॉल्व कर दें, तो मान लेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। बात समझ में आ रही है? या इसको यूं भी समझ सकते हैं कि वन में से माइनस कर दीजिए, वन में से वो माइनस कर दीजिए probability जब दोनों से ही सॉल्व ना होती हो तो बच जाएगी, जब या तो एक से सॉल्व हो जाए या दोनों से सॉल्व हो जाए। तो वन में से अगर probability माइनस कर दें, one minus probability, one minus probability <coughs> that both A and B, both A and B are not able to solve the problem. समझ में आ रही मैं क्या कह रहा हूं? Not able to solve the problem. One में से माइनस कर दो probability को जब ए और बी दोनों प्रॉब्लम ना सॉल्व कर पाए, ना सॉल्व कर पाए तो बच जाएगा वो probability जब ए और बी में से कोई ना कोई तो कर ही लेगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। हमें तो प्रॉब्लम सॉल्व होने की probability निकालनी है, हमें प्रॉब्लम सॉल्व होने की probability निकालनी है। वन में से ना होने की probability माइनस कर दो, होने की probability, सॉल्व होने की probability बच जाएगी दोस्तों। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? <clears throat> ठीक है ना। अगर मान लो, देखो मान लो मेरे पास मेरे पास ये दो पेन हैं, ठीक है। अब देखिए मेरे पास दो पेन हैं, तो अगर मुझे ये वाला पेन सेलेक्ट करना है ना, ये वाला पेन सेलेक्ट करना है, तो मेरे पास दो ऑप्शन है। या तो मैं इसको सेलेक्ट कर लूं सिंपली घर चले जाऊं, या मैं इसको फेंक दूं, एलिमिनेट कर दूं, है ना। इसको एलिमिनेट कर दिया, ये लो अनवांटेड चीज को एलिमिनेट कर दो, अपने आप आपको जो चाहिए वो मिल जाएगा। वही मैंने किया, मुझे जो चाहिए था टोटल में से अनवांटेड माइनस कर दिया, जो चाहिए था वो मिल गया।
बात समझ में आ गई। अब यहां पे खेल क्या है, ए प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, इसकी probability वन बाई टू है, तो ए प्रॉब्लम ना सॉल्व करे इसकी probability कितनी है, ए कॉम्प्लीमेंट की probability कितनी है वन बाई टू, ए कॉम्प्लीमेंट की probability कितनी हो जाएगी वन बाई टू हो जाएगी। बी प्रॉब्लम सॉल्व कर दे, इसकी probability टू बाई थ्री है, तो बी से प्रॉब्लम ना सॉल्व हो इसकी probability कितनी हो जाएगी one minus two by three, one minus two by three that is one by three हो जाएगी। तो ए से प्रॉब्लम ना सॉल्व हो इसकी probability वन बाई टू है, बी से प्रॉब्लम ना सॉल्व हो इसकी probability वन बाई थ्री है, है ना। रिक्वायर्ड probability जो होगी देखिए one minus one minus probability जब ए से भी सॉल्व ना हो एंड बी से भी सॉल्व ना हो, ए से भी सॉल्व ना हो और बी से भी सॉल्व ना हो, कहने का मतलब मुझे निकालना है probability of A complement, and बोले तो इंटरसेक्शन, सारी बातें सिखाई हैं। अगर आपको यहाँ पे सिंबल्स को समझने में परेशानी आ रही है तो मैं तो इतना ही कहूंगा कि probability के probability के पुराने लेक्चर्स को देखें आप, ठीक है ना, probability के पुराने लेक्चर्स को देखें आप। One minus probability of A complement intersection B complement, ठीक है, तो <coughs> ये हो जाएगा one minus probability of A complement intersection B complement को लिख सकते हैं ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, है ना, ए यूनियन <clears throat> बी का कॉम्प्लीमेंट, डी मॉर्गन्स लॉ से बताया भी था आपको, डी मॉर्गन्स लॉ, ठीक है। तो ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, अब देखिए जरा probability of A union B क्या होती है, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, ठीक है, है ना। तो probability of A union B हो जाएगी, probability ऑफ ए कितनी है, probability ऑफ ए कितनी है one by two, probability of B कितनी है two by three, probability of A is one by two, probability of B is two by three minus probability of A intersection B क्या होगी, इसका फॉर्मूला बताया था multiplication theorem, probability of A into probability of B by A, ठीक है। बी बाय ए मतलब जब probability बी प्रॉब्लम सॉल्व करने की जब ए सॉल्व कर दे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सवाल में ये लिखा है कि आ, ये दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, मतलब ए प्रॉब्लम सॉल्व कर दे उसका बी के सॉल्व करने की probability पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। तो यार यहाँ पे ए और बी का प्रॉब्लम सॉल्व करना इंडिपेंडेंट है, ये बात समझनी, थोड़ी इंट्यूटिव फीलिंग आ रही है कि नहीं आ रही। दो लोग प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं, ए से प्रॉब्लम सॉल्व हो या ना हो, उसका बी के प्रॉब्लम सॉल्व होने या ना होने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे दोनों का प्रॉब्लम सॉल्व करना इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंट, ठीक है ना। तो यहाँ पे बी इंडिपेंडेंटली करे या ए के करने के बाद करे, बात एक ही है, ठीक है। तो इसको डायरेक्टली लिख सकता हूं मैं यहां probability ऑफ बी, ठीक है जी। तो ये हो जाएगा one by two plus two by three minus probability of A is one by two and B is two by three, ठीक है। तो यार one by two plus two by three minus minus one by three, ठीक है। तो ये हो गया one by two plus one by three, देखेंगे तो कितना हो गया फाइव बाई सिक्स, ठीक है जी। तो probability of A union B five by six हो गया, ठीक है। One minus probability of A union B का कॉम्प्लीमेंट है, इसको लिख सकते हैं one minus probability of A union B, ठीक है ना, है ना। किसी भी इवेंट के कॉम्प्लीमेंट की Probability निकालनी हो तो one minus probability of that event कर सकते हैं अपन, ठीक है जी। तो वन से वन कैंसिल हो गया, ये आ गया directly probability of A union B. Probability of A union B कितना है फाइव बाई सिक्स, कितना है फाइव बाई सिक्स। आंसर कितना आ गया फाइव बाई सिक्स आंसर आ गया। बात समझ में आ गई ना, ठीक है ना। कैसे आया कॉन्सेप्चुअली मैंने आपको बता दिया है, कॉन्सेप्चुअली मैंने आपको बात एकदम अच्छे से बता दी है, ठीक है जी। मूव करते हैं आगे, डायरेक्ट भी कर सकते हो इसको आप, one minus one by two into one by three, ठीक है ना। ये तो चलो मैंने पहला क्वेश्चन है डिटेल में आ, यहाँ पे सिखाया आपको, इसको इसको यूं भी कर सकते हैं अपन, ठीक है ना। इसको इसको देखो आप डायरेक्टली यहाँ से भी सॉल्व कर सकते हैं, ए यहाँ से, है ना। चूंकि मैंने इंडिपेंडेंट इवेंट वगैरह आपको अभी बताया नहीं है तो इसलिए नहीं यूज़ किया। आप इसको यूं भी कर सकते हैं, देखो one minus probability of A complement into probability of B complement, है ना। बी से प्रॉब्लम ना सोल्व होना ए के ना सोल्व होने पे इंडिपेंडेंट है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे करके लिख लें या फिर डायरेक्टली ऐसे लिख दें, इस केस में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, ठीक है जी। तो आ, ए से प्रॉब्लम ना सोल्व हो इसकी Probability वन बाई टू है, बी से ना सोल्व हो इसकी वन बाई थ्री है, ठीक है। तो यार प्रॉब्लम के सोल्व होने की तो फाइव बाई सिक्स है और ना सोल्व होने की वन बाई सिक्स है, करेक्ट है एकदम। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्क्रीन पे आपके सामने है। Roll a fair die twice, एक डाइस को दो बार रोल करें आप, एक डाइस को दो बार रोल करें आप, ठीक है। Let A be the event that the sum of two rolls equals six, मतलब दो डाई, एक डाइस को दो बार रोल किया, एक इवेंट ए क्या है, इवेंट ए है sum of the outcomes is six, sum of the outcomes is six, ये इवेंट ए है, sum of the outcomes is six, ठीक है, ये इवेंट ए है, ठीक है। <clears throat> Let B, let B be the event that same number comes up twice. B क्या इवेंट है, दो बार डाइस रोल करते हो तो सेम नंबर अपीयर्स, है ना, on both, like same number appears both times, है ना, बोथ टाइम्स, दोनों बार सेम नंबर आ जाए, पूछा है probability of A by B बताओ, मतलब कंडीशनल probability बताओ ए की जब बी हो चुका हो। ये ए बाय बी सिंबल जो है यार, ए स्लैश बी सिंबल जो है, आई होप इससे आपको पूरी क्लैरिटी होगी। लास्ट लेक्चर देख सकते हो, क्लैरिटी ना हो तो ठीक है। मैंने बताया था probability of A by B, इसको आप यूं कर सकते हैं probability of A intersection B upon probability of B, इस फॉर्मूला से आप निकाल सकते हैं probability of A intersection B upon probability of B, ठीक है। देखो जब एक डाइस को दो बार रोल किया जाता है ना, तो आउटकम्स क्या क्या हो सकते हैं, है ना, one one, one two, one three, one four, यहां पे लिख देता हूं, है ना, यहां पे लिख दे रहा हूं one one, one two, one three, one four, one five, one six, two one, two two, two three, two four, two five, two six, three one, four one, five one, six one, three two, three three, three four, three five, three six, four two, four three, four four, four five, four six, five two, five three, five four, five five, five six, six two, six three, six four, six five, six six. ये आउटकम्स पॉसिबल हैं दो बार जब डाइस को रोल करोगे आप। Sum of the outcome is six, sum six आ जाए, सम सिक्स की देखो क्या क्या पॉसिबिलिटी है, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, यहां पे देखिए सम जो है कितना सिक्स आ गया, वन टू थ्री फोर फाइव, पांच ऐसी पॉसिबिलिटी है कि सम जो है वो सिक्स आ जाए, ठीक है ना। टोटल पॉसिबिलिटी कितनी है थर्टी सिक्स, यहां पे देखिए टोटल पॉसिबिलिटी कितनी है थर्टी सिक्स। एक बात बता दूं, number of element sample space में कितने हैं, सैंपल स्पेस में एलिमेंट्स थर्टी सिक्स हैं। ए को फेवर कितने करते हैं, ए को फेवर कितने करते हैं भाई, ए को फेवर कितने करते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, है ना, पांच बारी पांच आउटकम्स जो है ए को फेवर करते हैं ना। सम कितना आना चाहिए, छह आना चाहिए, तो सम छह कब आएगा, जब पांच एक चार दो तीन तीन दो चार एक पांच हो, ठीक है। बी को, बी को कौन कौन फेवर करता है, बी बोले तो बी बोले तो बी बोले तो बी बोले तो same number appears both times, मतलब दोनों दफे सेम नंबर ही आए, दोनों दफे सेम नंबर आए यार, ये देखिए दोनों दफे सेम नंबर आ रहा है। कितनी पॉसिबिलिटी है, एक दो तीन चार पांच छह। बी को फेवर करने वाले छह आउटकम्स हो गए, और एक आउटकम ऐसा है, अरे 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 ये देखिए, एक आउटकम ऐसा है जो ए इंटरसेक्शन बी को फेवर करता है, मतलब सम भी सिक्स है और सेम नंबर भी आ रहा है। एक आउटकम ऐसा है जो ए और बी दोनों की बातें मानता है, मतलब ए इंटरसेक्शन बी के फेवर में एक आउटकम है, ए इंटरसेक्शन बी के फेवर में एक आउटकम है।
तो probability of A intersection B निकालनी है, तो ए इंटरसेक्शन बी की probability कितनी हो गई? हो गई number of favourable outcome 1, total outcome 36। ये हो गई probability of A intersection B. B की probability कितनी है? बी की probability 6, फेवर कर रहे हैं, टोटल 36, कैंसिल करेंगे तो 1/6 probability आ गई। क्या आ गई? 1/6 probability आ गई है। अरे समझ में आ गई क्या? Probability of A by B पूछा था, निकाल दी, 1/6 आ गई। प्रोसेस एकदम नीटली क्लीनली समझाई है, बार बार देख सकते हैं आप वीडियो पे वापस बार बार जा करके। Probability जो है ना सीधी दिमाग पे राज करती है, बात को ध्यान से सीखना चाहिए। चलते चलते इस सफर में बहुत दूर निकल गए हम, दुखी तुम भी हो दुखी हम भी हैं, दुखी तुम भी हो दुखी हम भी हैं, जिंदगी जीने का नाम है, सफर तो जारी रखना होगा। अगला सवाल करते हैं, अगला सवाल करते हैं, मायूसी नहीं, सवाल अगला होना चाहिए। Let A and B, let A and B be two events, A और बी दो इवेंट्स हैं। Probability of A given है 0.3, probability of B given है 0.6, दो इवेंट्स की probability दे रखी है हमको। Probability ऑफ ए दे रखी है, probability ऑफ बी दे रखी है। Probability of B by A 0.5 है, निकालना है probability of A complement given that B complement has already happened, है ना। कंडीशनल probability अगर आती है तो घबराने की जरूरत नहीं है, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, पूरा सवाल दिमाग में चला जाएगा। Probability ऑफ ए कितना है 0.3, probability ऑफ बी कितना है 0.6, probability of B by A given है 0.5। दोस्तों आपको मालूम चल चुका होगा अब तक के सफर में probability of B by A probability of A intersection B upon probability of A होता है। Probability of B by A probability of A intersection B upon probability of A होता है। तो यहां से probability of A intersection B निकल जाएगी 0.5 into probability of A. Probability of A कितनी है 0.3 है, तो probability of A intersection B हो गई 0.15। कितनी हो गई 0.15 ए इंटरसेक्शन बी की probability. ठीक है, हमें निकालने के लिए दिया गया है, ध्यान से देखें, हमें निकालने के लिए दिया गया है probability of A complement slash B complement.
तो यार ये हो जाएगा probability of A complement intersection B complement upon probability of B complement. Conditional probability का फॉर्मूला आई होप आपको मालूम होगा, कॉन्सेप्ट मालूम होगा, मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ probability मालूम होगी, ठीक है। नहीं मालूम तो भाई लेक्चर अटेंड कर लीजिए, मालूम चल जाएगी। <clears throat> अब ये लिखा जा सकता है probability of A union B complement, De Morgan's law लगा के इसको ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट कर दिया मैंने, करेक्ट है जी। और यार कॉम्प्लीमेंट ऑफ एन इवेंट की probability one minus probability event की कर दो आप, नीचे क्या कर दो one minus probability of B कर दो आप। Probability ऑफ बी तो मालूम है 0.6, डिनोमिनेटर तो मालूम हो गया 1 माइनस 0.6, न्यूमरेटर में ए यूनियन बी की probability नहीं मालूम, ए यूनियन बी की probability और मालूम चल जाए तो मजा आ जाए। ए यूनियन बी की probability कैसे निकालें, P A plus P B minus P A intersection B. Space का इशू है, छोटा लिखता हूं थोड़ा, दूसरे रंग से लिखता हूं। जीवन जो है ना रंगों से भरा होना चाहिए, सुख और दुख तो आएंगे, क्या करें, घबराने का नहीं। Probability of A union B का फॉर्मूला होता है, एडिशन थ्योरम ऑफ probability सिखाई थी भैया आपको भन्नाट तरीके से। Probability ऑफ ए कितनी है 0.3, Probability ऑफ बी कितनी है 0.6, probability of A intersection B कितना आ गया 0.15 आ गया, 0.15। तो probability of A union B कितना आ गया 0.3 में से 0.15 माइनस करेंगे तो कितना आ गया भाई 0.15 आ गया। 0.15 प्लस 0.6 कितना हो गया 0.75 हो गया मेरे हिसाब से, तो 0.75 हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया है ना ए यूनियन बी, है ना, ए ये ये वैल्यू निकाल दी मैंने 0.75, 1 माइनस 0.75 0.25 होता है, 0.25 अपॉन 0.4, 0.4 को 0.40 भी लिख सकते हैं। कैलकुलेशन एकदम साफ है, 25 अपॉन 40, 25 अपॉन 40, 5 से कैंसिल किया जाए, 5/8 आंसर आ गया मेरे प्यारे दोस्तों, 5/8 आंसर आ गया मेरे प्यारे दोस्तों, राइट। तो यार इस प्रकार के जो क्वेश्चंस हैं एग्जामिनेशन में कई बार पूछे गए हैं, कई बार पूछे जाते हैं। I hope ये एकदम क्लियर है, ठीक है।
तो यार कुछ क्वेश्चन हमने कंडीशनल Probability पे सॉल्व किए, उससे कंडीशनल Probability पे है ना मैंने वैरायटी ऑफ क्वेश्चन करवाए हैं, उससे कंडीशनल Probability पे आपकी पकड़ मजबूत होगी, उससे कंडीशनल Probability पे आपकी पकड़ मजबूत होगी। मैं ये चाहता हूं कि आप कंडीशनल Probability के थ्योरी वाले लेक्चर को, प्रीवियस लेक्चर को ध्यान से देखें, क्वेश्चंस जो आज करवाए हैं उनको समझें, पूरे कॉन्सेप्ट की रिवीजन दो तीन बार करें ताकि ये कॉन्सेप्ट आपका अच्छा हो जाए। दोस्तों अब बारी है ये सीखने की कि Independent Events क्या होते हैं और Dependent Events क्या होते हैं। बहुत ही खास किस्म की टर्म्स हैं इंडिपेंडेंट और Dependent Events. एग्जाम्पल लेके सीखते हैं। देखिए यहां पे बैटमैन है, बैटमैन के मैथ्समैन, मैथ्समैन है, यहां पे मैथ्समैन है। मैथ्समैन ने दो काम किए वन बाय वन। पहला काम मैथ्समैन ने क्या किया, a dice is rolled, a dice is rolled once, एक डाइस को एक बार उछाल दिया। दूसरा काम क्या किया, एक कॉइन को टॉस किया, a coin is tossed once, सिक्का उछाल दिया एक बार। पहला काम क्या किया, एक डाइस को रोल कर दिया, दूसरा काम एक सिक्के को टॉस कर दिया, वन बाय वन। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या इस डाइस पे जो आउटकम आएंगे, जो भी इस डाइस के पॉसिबल आउटकम्स होंगे, क्या उनकी Probability इस सिक्के के जो आउटकम आएंगे उनकी प्रोबेबिलिटीज आपस में एक दूसरे को अफेक्ट करेंगी या नहीं करेंगी? मैं तो कहता हूं नहीं करेंगी। डाइस पे क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, इस बात का सिक्के पे क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, इसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर किसी इवेंट के होने या ना होने का दूसरे इवेंट के होने या ना होने पे कोई फर्क ना पड़े तो बोलेंगे इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं, Independent Events हैं। एक इवेंट के होने या ना होने का दूसरे इवेंट के होने या ना होने पे कोई भी फर्क ना पड़े तो बोलेंगे इवेंट्स हमारे इंडिपेंडेंट हैं। जी हां, क्या बोलेंगे, इवेंट्स क्या हैं, इंडिपेंडेंट हैं।
A dice is rolled once, a coin is tossed once. यहां पे एक इवेंट E1 है, occurrence of a prime number, occurrence of a prime number. इस एक्सपेरिमेंट के करस्पॉन्डिंग मैंने एक इवेंट E2 डिफाइन कर दिया, occurrence of a head, head का आना। मैं कहता हूं इधर प्राइम नंबर आए या ना आए, उसका इधर हेड आने या ना आने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये दोनों इवेंट्स इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। E1 और E2, E1 और E2 independent events होंगे, independent events होंगे। एक इवेंट का होना और ना होना दूसरे इवेंट के होने और ना होने पे अगर इंपैक्ट ना डालता हो तो बोलेंगे इवेंट्स इंडिपेंडेंट, इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं। और अगर फर्क डालता हो, अगर फर्क डालता हो तो बोलेंगे इवेंट्स डिपेंडेंट हैं। क्या है? डिपेंडेंट। ये मत समझना गुस्से में बता रहा हूं, ये मत समझना गुस्से में बता रहा हूं, प्यार से बता रहा हूं। एक इवेंट का होना और ना होना दूसरे इवेंट के होने और ना होने पे बिल्कुल भी फर्क ना डालता हो तो बोलेंगे इवेंट्स क्या है? इंडिपेंडेंट हैं। अंग्रेजी में डेफिनेशन लिख लेते हैं। If occurrence, if occurrence और non occurrence, if occurrence और non occurrence of one event, if occurrence or non-occurrence of one event will not affect, will not affect the occurrence or non-occurrence of the other event, then we can say that, then we can say that events are, events are independent. <coughs> Then we can say that events are independent. Events क्या होंगे? Independent होंगे। Otherwise events will be dependent. और ऐसा अगर ना हो, ऐसा अगर ना हो, otherwise Otherwise, otherwise events are <coughs> otherwise events are said to be, events are said to be dependent. Otherwise events को क्या बोलेंगे हम? Dependent बोलेंगे। बेहतरीन बात है दोस्तों, आप इसको नोट कर लीजिए। बेहतरीन बात है दोस्तों, नोट कर लीजिए। <coughs> If occurrence or non occurrence of one event will not affect will not affect the occurrence or non occurrence of the other event, then we will say the events are independent. Otherwise events क्या होंगे? Dependent होंगे। अब ये बात मुझे लगता है आपको इंट्यूटिवली एक फील वाइज तो समझ में आ गई होगी, दिल की धड़कनें तो बयां करना चालू कर दिया होगा कि हाँ यार इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट इवेंट क्या होते हैं, मतलब फील होना चालू हो गया होगा। लेकिन मैथमेटिक्स में सिर्फ फील से काम नहीं बनता, मैथमेटिकल कैलकुलेशन, उसके मैथमेटिक्स को समझना भी जरूरी है। आइए डिपेंडेंट और Independent Events के गणित को समझते हैं, मैथमेटिक्स को समझते हैं। मैं ये कहता हूं कि if events A and B, if events A and B <coughs> are independent, are independent, events A and B अगर इंडिपेंडेंट हैं तो होगा पता है क्या, जो A by B है ना, मतलब probability of A by B, B हो के A हो या डायरेक्टली A हो, एक ही बात है भाई। B का जब A पे असर ही नहीं पड़ रहा, B का जब A पे असर ही नहीं पड़ रहा, B हो के A हो या डायरेक्टली A हो, फर्क ही नहीं पड़ता। उसी प्रकार से, उसी प्रकार से probability of B by A सीधा probability ऑफ B के बराबर लिखा जा सकता है। A और B अगर Independent Events हैं तो probability of A by B को probability ऑफ A के बराबर लिखा जा सकता है और probability of B by A को probability ऑफ B के बराबर लिखा जा सकता है मेरे दोस्तों। I hope बात आपको समझ में आ गई होगी, I hope आपको बात समझ में आ गई होगी। इसको देखो, इसको देख, देखो जरा। हम्म, मैं क्या कह रहा था कि probability of A intersection B जो है ना, वो क्या होता है? Probability of A into probability of B by A होता है कि नहीं होता? इन जनरल अगर देखा जाए तो मल्टीप्लिकेशन थ्योरम probability क्या बोलती है? यही तो बोलती है कि probability of A intersection B is equal to probability of A into probability of B by A। ठीक है, अब A और B इंडिपेंडेंट है, है ना। If A and B are independent, if A and B are independent events, are independent events, then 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 क्या होगा, क्या होगा? Probability of A intersection B जो होगी वो probability of A into ये जो probability of B by A है, ये जो probability of B by A है यार, ये तो probability ऑफ बी के बराबर है। किसके बराबर है? Probability ऑफ बी के बराबर है। तो probability of B by A की जगह पे क्या लिख सकते हैं? Probability ऑफ बी लिख सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। Probability of A intersection B can be written as probability of A into probability of A into probability of B. Probability of A intersection B can be written as probability of A into probability of condition ध्यान रख लेना Independent Events की, कंडीशन ध्यान रख लेना Independent Events की। दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं तो ऐसा होगा, ऐसा है तो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं। Vice versa is also true. Vice versa बोले तो स्टेटमेंट का कन्वर्स भी सही है, उल्टी स्टेटमेंट भी सही है। And vice versa is, vice versa is also true. इस बात का कन्वर्स भी सही है, इस बात का कन्वर्स भी सही है मेरे प्यारे दोस्तों। तो इवेंट्स अगर इंडिपेंडेंट हैं तो probability of A intersection B is equal to probability of A into probability of B. और अगर डिपेंडेंट हैं, डिपेंडेंट हैं तो ये और ये क्वांटिटी बराबर नहीं मिलेंगी यार, ये बात एकदम समझ में आनी चाहिए। <coughs> ठीक है ना, बात समझ में आ गई एकदम इंडिपेंडेंट और Dependent Events की। ठीक है, अब कुछ लोग पूछ लेते हैं कि तीन इवेंट्स कब इंडिपेंडेंट होंगे, है ना। दो इवेंट्स के इंडिपेंडेंट होने की बात तो समझ में आ गई, थ्री इवेंट्स कब इंडिपेंडेंट होंगे तो बता दूं आपको, three events A B and C, if three events, if three events A B and C are independent, अगर मान लो तीन, तीन event A B C independent हैं, then तीन इवेंट्स ए बी सी अगर इंडिपेंडेंट हैं, then दो बातें होनी जरूरी हैं, दो बातें होनी जरूरी हैं, है ना। तीन इवेंट्स अगर ए बी सी इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं, अगर तीन इवेंट्स ए बी सी का ऐसा दिल कर रहा है, ऐसा दिल कर रहा है, दिल से बात याद आ गई यार, दिल से बार बार बातें याद आएंगी। क्या बात याद आ गई? दिल से बात याद आ गई, प्यार है दिल में आजमाया नहीं गया। आजमाया क्यों नहीं गया भाई? शायद बतलाया नहीं गया होगा तो आजमाया नहीं गया होगा। खैर, खाली जलता रहा दिया बुझाया नहीं गया। खाली कभी दिए को खाली नहीं जलने देना चाहिए। खाली दिया जलते जलते गर्म हो जाता है, खाली दिया जलते जलते गर्म हो जाता है। दिए को उतना ही जलाना चाहिए जितना इस्तेमाल में आए। खाली जलता रहा दिया बुझाया नहीं गया। हाँ, दिल की बात से छोटी सी बात तो याद आएगी, क्या करें अब उस बात का तो हम्म, कुछ नहीं कर सकते ना यार।
इंडिपेंडेंट भी कितना मस्त शब्द है ना, कहने में तो आसान है कि दो इवेंट्स इंडिपेंडेंट हैं, मगर इंडिपेंडेंट होना मुश्किल भी तो बहुत है भैया, और स्पेशली उन इवेंट्स के लिए जो डिपेंडेंट हों और बाद में इंडिपेंडेंट हों, डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट ऐसे मिक्स हो जाती है बात। मैं क्या बोल रहा हूं, तीन इवेंट्स ए बी और सी, <coughs> तीन इवेंट्स ए बी और सी इंडिपेंडेंट हैं, तो इसका क्या मतलब निकलेगा? इसका यह मतलब निकलेगा, एक तो पेयर वाइज इंडिपेंडेंट होने चाहिए और एक म्यूचुअली इंडिपेंडेंट होने चाहिए। दो दो के पेयर में इंडिपेंडेंट होने चाहिए और आपस में इंडिपेंडेंट होने चाहिए। पहले लिख देता हूं फिर समझा देता हूं। Then A B and C must be must be mutually independent. एक तो म्यूचुअली इंडिपेंडेंट और मतलब पेयर वाइज इंडिपेंडेंट, पहले लिख दूं must be pair wise independent, must be pair wise independent. तीन इवेंट्स जो है वो एक तो पेयर वाइज इंडिपेंडेंट होने चाहिए <coughs> और दूसरा A B and C must be mutually mutually independent. <coughs> तीन events A B C pair wise independent भी होने चाहिए, दो दो के पेयर में इंडिपेंडेंट भी होने चाहिए और तीनों आपस में भी इंडिपेंडेंट होने चाहिए। मैथमेटिकली इस बात को समझना है, मैथमेटिकली अगर इस बात को समझना है <coughs> तब ये थोड़ी खराब है ज्यादा, थोड़ी खराब है ज्यादा, ठीक है। A B and C must be pair wise independent बोले तो कि ए और बी इंडिपेंडेंट हो, बी और सी इंडिपेंडेंट होने चाहिए और सी और ए इंडिपेंडेंट होने चाहिए, सी और ए इंडिपेंडेंट होने चाहिए, है ना। ए और बी इंडिपेंडेंट का मतलब है P A intersection B, P A into P B के बराबर होना चाहिए, P B intersection C, P B into P C के बराबर होना चाहिए और P C intersection A, P C into P A के बराबर होना चाहिए, ठीक है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ, ये देखिए pair wise independent, A C independent, A B independent, B C independent, एक तो पेयर वाइज इंडिपेंडेंट हो गया, ठीक है, और एक म्यूचुअली इंडिपेंडेंट हो गया, मतलब probability of A intersection B intersection C जो है ना, probability of A into probability of B into probability of C के बराबर होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया यार म्यूचुअली इंडिपेंडेंट, है ना। तो अगर कोई इवेंट्स, अगर कोई तीन इवेंट्स, अगर कोई तीन इवेंट्स ना, अगर कोई तीन इवेंट्स इन कंडीशंस को भी फॉलो करते हो और इस कंडीशन को भी फॉलो करते हो, अगर कोई तीन इवेंट्स इन कंडीशंस को भी फॉलो करते हैं और इस कंडीशन को भी फॉलो करते हैं, तो ही उन तीन इवेंट्स को हम Independent events बोलेंगे, तो ही हम Independent events बोलेंगे। चार इवेंट्स कब इंडिपेंडेंट होंगे, पांच कब इंडिपेंडेंट होंगे? यार बात एकदम फिर से वही आ जाए, चार इवेंट इंडिपेंडेंट तब होंगे जब दो दो के पेयर में इंडिपेंडेंट हो, तीन तीन के ट्रिपलेट्स में इंडिपेंडेंट हो और चारों फिर आपस में म्यूचुअली इंडिपेंडेंट हो। ठीक है, चार इवेंट्स का इंडिपेंडेंट वाला केस आपके सिलेबस में नहीं है, नहीं आएगा। ठीक है जी। चलिए एक और चीज बता दूं मैं आपको कि मल्टीप्लिकेशन थ्योरम की अगर बात करें ना अपन, अगर अपन मल्टीप्लिकेशन थ्योरम की बात करें, अगर अपन मल्टीप्लिकेशन थ्योरम की बात करें probability के अंदर, तो बता दूं ये बड़ी बेसिक थ्योरम है, फंडामेंटल थ्योरम है, है ना, एकदम फंडामेंटल थ्योरम है ये, एकदम फंडामेंटल थ्योरम है। और जब एक इवेंट हो रहा हो, दूसरा इवेंट हो रहा हो, दोनों के साथ होने की probability निकाली जाए तब इसका इस्तेमाल करते हैं। और मैंने दो इवेंट्स के लिए बता दिया आपको कि probability of A intersection B, दोनों का साथ होने की probability निकालनी हो तो probability of A into probability of B by A करके निकाल सकते हो। ठीक है, और probability of A intersection B intersection C है ना, मतलब तीन इवेंट्स के साथ होने की probability निकालनी हो तो कैसे निकालें, इसमें मल्टीप्लिकेशन थ्योरम कैसे लगाएं तीन इवेंट्स में। देखिए ए और बी इकट्ठे करने हैं तो पहले ए हुआ, ए के बाद फिर बी हुआ, तो A intersection B intersection C की probability निकालनी है तो कैसे निकालें, पहले तो ए हो गया probability ऑफ ए, फिर probability of B when A has already occurred, जब ए हो जाए फिर बी, अब ए बी हो चुके हैं तो into probability into probability of C when A और बी दोनों हो चुके हों। तीन इवेंट्स में मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऐसे लगती है दोस्तों, बात नोट कर लेना। Probability of A intersection B, probability of A into probability of B by A, probability of A intersection B intersection C मतलब पहले ए हुआ फिर बी हुआ ए के बाद, फिर सी हुआ ए और बी के बाद, इनकी probability को क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। तीन इवेंट्स में <coughs> तीन इवेंट्स में मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ probability लग जाएगी। एकदम याद होनी चाहिए, बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलते हैं आगे, बता दूं आपको लेक्चर के जो नोट्स हैं वो इस चैनल पे आ जाएंगे, नोट्स यहां मिल जाएंगे, टेस्ट की डिटेल्स आना चालू हो जाएंगी, बाकी डिटेल्स भी इसके ऊपर आती रहेंगी, लेक्चर के जो लिंक्स हैं वो भी इस पे आते हैं, कोई इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है वो भी इस पे आती रहेगी। <coughs> और यार सब्सक्राइब कर दो, जो भी कहानियां हैं ये ज़्यादा रीच आउट कर सकूं मैं मैथ्स को लेकर के।
ठीक है, अनअकैडमी ऐप पे डाउट पूछने का एक मस्त ये तरीका है, मुझे अच्छा लगता है। कोई भी डाउट हो क्रॉप करके अपना देख लिया, कैसे पूछना है डाउट, किन बातों का ध्यान रखना है यार, वो कहाँ लिखा भी है, कहाँ लिखा है, यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है जी। <coughs> ऐसी कोशिश है मैथ्स के लिए कुछ भी करना पड़े करता रहूँगा, मैथ्स सिंप्लीफाई करता रहूँगा, यही मेरा जीवन है। मैथ्स की छोटी छोटी बातें, कितनी ही डिफ़िकल्ट बात हो, उसको एक सहजता के साथ मैं पहुंचा सकूं, ऐसी मेरी कोशिश है। ये मेरी कोशिश रहेगी, ये मेरी कोशिश रहेगी। मुस्कुराना बेहद मुश्किल है, लेकिन जीवन मुस्कुराने का ही नाम है। हंसते रहें, आसपास के लोगों को हंसाते रहें। मैं भी कोशिश करूंगा कि हंसता रहूं, मगर ये पक्का है कि तुम्हें हंसाता रहूंगा। आज इतना ही, फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में। Bye bye.